अभी मैं गजियापुर में हूँ और गजियापुर में कल 10 बजे आग लगी थी। इस आग के चपेट में लगभग दो तीन परिवार आए हैं और यही वो सिलेंडर है जिसके वजह से दो तीन परिवार की जो झुग्गी झोपड़ियाँ थी वो जल गई हैं। और इसमें बकरी, जैसे ये गरीब परिवार के लोग हैं, ये बकरी अ, पाले हुए थे, वो बकरियां भी अ, तकरीबन चार पांच बकरियां इनकी न, आग में जली हैं। यही वो गैस सिलेंडर है। एक बूढ़ी माँ थी जो आग पर पानी गर्म करने जा रही थी और अच्छे ढंग से वो चालू नहीं कर पाई, या यूँ कहें कि ये कहीं से लीकेज रहा होगा जिसके वजह से यहाँ आग लगी थी। बेहद गरीब परिवार है, इनके पास अब कुछ बचा नहीं है। ठंड का मौसम है, ओढ़ने बिछाने का जो सामान होता है वो भी जल गया है, बकरियां जली। और ये मोटरसाइकिल है, बताई जा रही है कि अभी नई मोटरसाइकिल थी, ये भी जल गई है। पंप सेट था इनका, वो भी जल गया है। क्या नाम है आपका?
सुनीता।
सुनीता जी, कितना नुकसान हुआ है आपका?
हमार घर दुआर सब कपड़ा लत्ता सब जर गइल है। अक्सा बक्सा जितना सर सामान रहे कुल जर गइल बा। कुछ बाकी नइखे रह गइल। साइकिल साइकिल सब लइकन का कपड़ा लत्ता गहना बिक्का सब जर गइल बा। हमार इहे घर बा दुआर बा। अब कतही घर दुआर नइखे।
ये आंसू इन चीज़ों को बयां कर रहे हैं। ये गरीब परिवार है, इनके लिए ये नुकसान बहुत बड़ा नुकसान है। अब इनके पास कुछ बचा नहीं है। इनका जो गेहूं रखा गया था वो भी जल गया है। कुछ गेहूं इनको अ, कोटेदार कोटेदार द्वारा पहुंचाया गया है, लेकिन सवाल ये है कि ठंड का समय है, इनके पास अब कुछ बचा नहीं है। ये लोग अपना जीवन यापन कैसे करेंगे? का नाम है दादी आपका?
नेमा।
कितना नुकसान भइल बा आपका?
हमार बहुत नुकसान भेल इंजन दू चक्का बिके गहना अनाज पताई खाए के रहे के ठिकान नइखे। हमन के झोपड़ी डाल के बरसाती डाल के रात भर दिन रात कटौनी है जा खइले खइले बिना मरत बानी जा। आठ दस लाख का सामान जर गेल हमर संपत्ति रह सजी रहल है।
एसडीएम साहब कल आए ना तो कुछ आप
किछु ना केहू ना किछु दिया सोहता नहीं किछु कह देख देख आदमी चली गए देख देख आदमी चल गए।
कुछ देवे के बात कहला कि नहीं?
नहीं नहीं किछु देवे के मन के बात नहीं खा कैले किछु नहीं खा कैले देख देख के अपन लिख पढ़ के लेके चल गए नहीं जा किछु नहीं। रात भर के टिकुरी मार बस बैठल नहीं जा रात गवनी जा दिन गवावत बानी जा खैला खैला आदमी मरत बाटे त सजे हमार धन एजा बाटे।
तस्वीर में आपको दिखाई दे रहा होगा, वो कल की वीडियो भी आपको दिखाई दे रही होगी जिसमें अ, सिलेंडर ब्लास्ट किया है। एक अ, संजोग की बात यह है कि जब ये सिलेंडर फटा तो जो ऊपर का इसका हिस्सा है वो गांव से बाहर जाकर 500 मीटर दूर गिरा था। अगर वो गांव में गिरता तो यहाँ और भी नुकसान हो जाता। मैं अब बात कर लूँ कि जिन लोगों को इन लोगों ने वोट देकर जिताया है, जो यहाँ के प्रतिनिधि हैं अ, रामविलास चौहान जी हमारे आपके विधायक हैं, वो आप लोग के बीच आए थे कि नहीं आए थे?
नहीं आए थे।
कभी आते हैं कि नहीं?
नहीं आते हैं। वो चुनाव में तो अबे नहीं किए, बिरादरी बात के नाम पर जीत गए।
अब ये आग लगी है, दो परिवार की झुग्गी झोपड़ियाँ थी वो जल गई हैं, इन मौके पर उनको आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए?
हाँ। आना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए, मदद करना चाहिए उनको। उनको मदद करना चाहिए, गरीब तबके के लोग हैं ये।
इनका तो अब कुछ बचा नहीं है।
कुछ नहीं बचा है, क्या बचा है? देख रहे हैं मोटरसाइकिल जरा हुआ है, एक लाख की मोटरसाइकिल ये है, वो इंजन है साठ सत्तर हज़ार का। अभी तो थोके में लौक रहा है दो, दो, दो सामान, अब बाकी जो ये छोटे बड़े सामान है पाँच छः लाख का सामान जला हुआ है। हाँ,
क्या लग रहा है विधायक जी आएंगे कि नहीं आएंगे?
हमको तो आशा नहीं है कि आएंगे। जो चुनाव में नहीं दिखा तो वो क्या आएगा वो? हैं बोलिए,
ये चौहान परिवार के लोग हैं, विधायक जी भी चौहान जी हैं। चूँकि Uttar Pradesh की राजनीति जाति के आधार पर की जाती है, कम से कम और कुछ नहीं तो इनको जाति के नाम पर आप कुछ मदद कर दें, इनकी कुछ व्यवस्था कर दें, ओढ़ने बिछाने की व्यवस्था कर दें, ताकि ये गरीब परिवार के लोग हैं, इनकी कुछ मदद हो जाए। अ, वो तो कहते हैं कि हम बड़े पैमाने पे लोगों की मदद करते हैं,
कहाँ करते हैं? गिना करके बता दे कहीं भी किए हो तो बतावें उसको कि हाँ हम यहाँ किए हैं। इतना बाढ़ आई थी, हम लोग बाढ़ के चपेट में थे, उनका दर्शन तक नहीं हुआ यहाँ पर, जहाँ हम हैं, जहाँ खड़े हैं।
वो तो टीवी में दिखाए दिखता था कि रोज़ रा, राहत सामग्री बांट रहे हैं।
कहाँ बांटे थे बताइए? हम तो नहीं देखे हैं कहीं बांटे हैं। किसको बांटे हैं? किसको बांटे हैं?
गाड़ी से उतरने में कोई नहीं देखा है।
हाँ, गाड़ी में से तो उतर ही नहीं पाते हैं तो बांटेंगे क्या? गाड़ी में जिस गाड़ी से चलते हैं उस गाड़ी से उतर नहीं पाते हैं, बांटेंगे क्या? राशन कैसे बांटेंगे? हैं?
अब आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ के लोगों में विधायक जी के प्रति आक्रोश है। मैं एक दो लोगों से और और बात कर लेता हूँ। ये बगल में जिनका मकान है, आप ही हैं? क्या नाम है आपका?
श्रीकांत।
आपका कितना नुकसान हुआ है?
आज सिलाई मशीन जली है और कपड़ा जले हैं और गैस सिलेंडर फटने से जो है कि हम लोग की पूरा छिटी कर कर पूरा घर में फैल गई आग तो उसको बुताए थे हम लोग।
हम्म, नुकसान आपका भी हुआ है। ये सरकारी मुआवजे मिलते हैं अगर किसी के साथ इस तरह की घटना हो जाती है, जैसे ये आग लगना एक आ, आस, ये अचानक होता है, तो इस तरह की घटना किसी के साथ होती है तो सरकार मुआवजे के रूप में उस परिवार की मदद करती है। वो मदद इन लोगों को भी मिलना चाहिए। कल एसडीएम साहब आए थे, ये उतने पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन एसडीएम साहब की जिम्मेदारी बनती है कि वो जो मदद इनको होनी चाहिए वो मदद जल्द से जल्द इन तक पहुंचाने का काम करें। क्या नाम है आपका?
ब्रजेश गुप्ता।
गुप्ता जी, कल आप थे यहाँ जब आग लगी थी?
आग लगी थी तो मैं यहीं ख यहीं आए और वहीं सिलेंडर बचाने में हम लोग पाँच छः लोग को घायल हुए हैं।
चोटें लग गई,
हाँ हमको भी लगा है, वो हमारे जाके खेत में उसका ऊपर वाला हिस्सा गिरा है। और क्या नाम है कि ये मोटरसाइकिल है, वहाँ चार गो चौकी था, वहाँ साइकिल है, ये इंजन है, इसका मोनो कोई विस्तार से बचा नहीं है। जो पहनी है वही उसके सर पर है, बाकी खाने पीने का कुछ भी नहीं बचा है।
कोई मदद के लिए आगे आया था कि नहीं?
मदद के लिए क्या, वो देखने के लिए तो नहीं आया तो मदद कहाँ से करेगा?
उनको मालूम तो ज़रूर होगा, वो वीडियो कॉल के देखे होंगे तो उनको मालूम होगा कि हमारे बिरादर का वो आग भी लगा है, जल गया है लोग, दस लोग घायल भी है, आप अभी तक पूछने नहीं आया है लोग। आज दस तारीख हो गया, नौ तारीख में जला है।
ये ये फतेहपुर मंडाव के जो शुभम सिंह जी ब्लॉक प्रमुख हैं, उनको भी यहाँ आना चाहिए। केवल जिम्मेदारी विधायक की नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि दोनों में से कोई नहीं यहाँ आया है और स्थिति जस की तस बनी हुई है। मैं एक बार फिर बोलूँगा कि फतेहपुर मंडाव के जो ब्लॉक प्रमुख हैं, युवा बताते हैं, ऊर्जावान बताते हैं अपने आप को, तमाम कामों को गिना देते हैं, लेकिन आपकी ज़रूरत यहाँ भी है। इस गरीब परिवार को आपकी ज़रूरत है, आप कुछ इनके लिए मदद करें। क्या बोलना चाहेंगे विधायक जी या ब्लॉक प्रमुख को यहाँ उनको आना?
हम यही बोलना चाहेंगे कि उन लोगों को कम से कम व्यवस्था करें कुछ, कि ताकि ये ठंडी का मौसम है, वो लोग रहने होने को कम से कम व्यवस्था करें, खाने पीने का व्यवस्था करें। उसके बाद से जो पैसा रुपया होगा वो अपना देने देंगे लेंगे, उस उनका घर का भी व्यवस्था करें।
अच्छा देखिए, ये सरकार के द्वारा बड़े-बड़े टीवी चैनलों पर बोला जाता है कि अ, 2022 तक सबके सर पे छत होगा, लेकिन एक तस्वीर इनकी दिखाई है, एक भी रूम नहीं इस परिवार का बना है। जो भी था वो मड़ई का था, वो भी जल गया। अब इनके पास रहने को नहीं है, ठंड का मौसम है, शीत लहर भी धीरे-धीरे शुरू हो गई है। कुल मिला जुला कर कम शब्दों में बोले तो कठिनाई में है ये समय, अ, ये पूरा परिवार पीड़ित है, इनकी मदद करने की ज़रूरत है, चाहे वो ब्ल- यहाँ के ब्लॉक प्रमुख हुए, चाहे यहाँ के विधायक हुए, चाहे यहाँ के ग्राम प्रधान हुए, और कोटेदार को भी चाहिए, चूँकि उन्होंने कुछ अ, अनाज यहाँ भिजवाया है, लेकिन और इनकी मदद करने की ज़रूरत है। Madhuban विधानसभा का दुर्भाग्य है कि हमेशा यहाँ से कोई बाहरी ही जीत कर चुनाव चला जाता है और यहाँ के लोगों की अच्छे ढंग से मदद नहीं हो पाती है। लेकिन gajiyapur के इस gajiyapur छावनी से मेरा प्रयास कैसा रहा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा, और कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को भी लिखिएगा कि क्या यहाँ के विधायक को यहाँ आना चाहिए, यहाँ के ब्लॉक प्रमुख को यहाँ आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद।